मीन रासी वलों का आजी का रासी फल यणी की 9 अक्टूबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वला हूँ 9 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है सप्तमी, नक्छत्र है आरदरा, पक्छ है क्रिस्न पक्छ, दिन है सुक्र बार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजी के 18 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 57 मिनट में रितू है सरद आजी का दिन काल है 11 घंटे 38 मिनट 47 सेकेंड का महिना है अस्विन आजी के दिन सुर्य समय शुरू होता है 11 बजी के 44 मिनट एम से 12 बजी के 31 मिनट पी एम तक असुभ काल शुरू होता है 12 बजी के 31 मिनट पी एम से 1 बजी के 17 मिनट पी एम तक राहू काल शुरू होता है दस बज के चालीस मिनट एम से बारह बज के आठ मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग मित्रों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें सब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके प्रेम संबंध के बारे में मित्रों प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियाद बिहतर और शांदर है दूस्तों आज से पहले अगर आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को खत्म करने का प्रियास आपको करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका शमय, आपका भःग्य, आपका शाथ अवश्य देगा मित्रों आज के दिन अगर अपने घर पडिवार में आप कोई पडिवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने सह कर्मी या अपने कर्मचाडियों के साथ आपको वर्ता लाप करना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके कामकाज में आपके काड़िय च्छत्र में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके सिक्षा की बात करें तो सिक्षा के दृष्ठी कौन से आपका समय, सामाने से बहुत जयादा नीचे है मित्रों अगर आप सिक्षा के च्छत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको समय के महत्रो को समझना होगा क्योंकि अगर आप समय के महत्तों को नहीं समझते हैं तो पढ़ाई लिखाई के छित्र में सिक्छा के छित्र में आगे बढ़ने में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे तोटके भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक के बारे में मित्रों आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है सिल्बर और सफेद आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है दो यनी की टू दोस्तों आज के दिन अपने शमय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आप गवसाला में कुछ दान पुन्ने करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वेडियो को आप वाटसेप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर हर जगह सेर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वेडियो में धन्यवाद जे सी आराम